मीडिया के मित्रों आपको आपने देखा है कि जिस तरीके से एक सोशल मीडिया में एक बहुत वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें पाकिस्तानी बेस्ट आतंकी संगठन हिजबुल मुझाहेदीन का सरगना शेक सलाउदीन पाकिस्तान की सरकार को कह रहा है कि हमें वो आतंक व किया जा सके इस वीडियो इस बात्चीत के जरीए ये बात तैह हो गई एक बार फिर पाकिस्तान आतंकवादियों का और अलगावादियों का काला चेहर सारी दुनिया के सामने आया है कि पाकिस्तान के अंदर ही आतंकवादियों को पना दी जाती है पाकिस्तान आतंकवादिय का शेल्टर देने वाला देशा पाकिस्तान की सर्जमी से आतंकवादी खुले आम तांडव कर रहे हैं और जमू कश्मीर के अंदर जो आतंकवाद है जो बेगुना लोगों की हद्याई हो रही है इसमें सिर्फ पाकिस्तान जिम्मेवार है सोशल मीडिया में वाइरल इस वीडियो में हिज्बल मजाहेदीन का आतंकी सरगना शेक सलावदीन पाकिस्तान की सरकार इमरान खान आईएसाई और पाकिस्तान की सेना से मदद मांग रहा है कि वो फिर से जमू कश्मीर को लहुलूहान करने की साज़िश कर रहा सारी दुनिया के सामने ये तथे उजागर हुए है कि पाकिस्तान आतंकवादियों की सरजमी है पाकिस्तान आतंकवादियों का देश है जमू कश्मीर के लोगों का कश्मीरियों का मुसल्मानों का इस दुनिया के अंदर अगर सबसे बड़ा कोई दुश्मन है वो पाकिस्तान है पाकिस्तान कश्मीर को लहुलुहान करना चाहता है लेकिन पाकिस्तान आतंकवादी और अलगावादी किसी मुकालते में होगे पाकिस्तानी किसी कलत वहमी में होंगे कि वो हिंदोस्तानियों का कश्मीरियों का जमू के लोगों का देशभक्त लोगों का के खिलाब शड़ेंतर करके वो किसी नापाक हरकत को अंजाम देगा भारतिय सेना के जवान भारतिय वायू सेना के जवान इंडियन आर्मी, एर फोर्स, नेवी, हमारी पैरा मिलिटरी फोर्सेज, बी एस एफ, सी आर पी एफ, आई टी बी पी एस एस बी, सी आई एस एफ और जमुक कश्मीर पुलिस के जामाजवीर सेनिकू ने हमेशा पाकिस्तान आतंकवादियों और अलगावादियों को मुँ तोड़ जवादिया है, और इस देश के अंदर नेरेंदर मोदी साहब की सरकार है, पाकिस्तान हो या दुनिया का कोई और शड़यंतर कारी देश हो, भारत देश के खिलाव जो शड़यंतर करेगा, और बुरी मौत मारा जाएगा, भारत देश के खिलाव जो शड़यंतर करेगा, उसको मलिया मिट करके रख दिया जाएगा, भारत देश और हमारे लोगों के खिलाव जो शड़यंतर करेगा, देश को धहलानी की जो कोई ताक मिटा के रख दिया जाएगा इस देश के अंदर निरेंदर मोदी साहब की सरकार है जो दुनिया के सबसे ताकतवर नेता है बारत देश की सरकार दुनिया की सबसे ताकतवर सरकारों में से एक है इसलिए पाकिस्तान हो आतंकवादी हो अलगावादी हो इनके तमाम एजेंडे इनके मनसूबों को मल्या मेट करके रखेंगे और दुनिया के देशों को एक नतर सानी करनी चाहिए पाकिस्तान की इन काली करतूतों को युनाइटे नेशन के अंदर एक बार फिर पाकिस्तान एक्सपोज हुआ है पाकिस्तान की काली कर्टूते युनाइटे नेशन के अंदर एक बार फिर सामने आई है और पाकिस्तान सारी दुनिया ने देखा है कि पिछले 30 साल में जो जमू कश्मीर के अंदर घटना करम हुआ है एक लाग से उपर जमू कश्मीर के अंदर बेगुना लोगों की हत्याइं की गई है और इस इन हत्याओं का अगर कोई जिम्मेवार है तो वो पाकिस्तान है बम, बंदूर, पिस्तोल, गोलियां किसने भेजी आतंकवादियों के ट्रेनिंग केंप कहा है आतंकवादियों को ट्रेनिंग कौन देता है ISI और पाकिस्तान की सेना देती है आतंकवादियों को पैसा कौन देता है पाकिस्तान देता है अलगावादियों को शे कौन देता है पाकिस्तान देता है एक लाग से उपर लोगों की जमू कश्मीर के अंदर जो हत्याई की गई है बूटल मर्डर्स किलिंग की गई है निर्मम हत्याई हुई है उसके लिए पाकिस्तान जिम्मवार है पांच लाख कश्मीरी पंडितों को कश्मीर घाटी से निकाला गया कतल किये चोटे-चोटे बच्चों की आँखे निकाले उसके लिए पाकिस्तान आतंकवादी अलगाववादी जिम्मवार है कश्मीरी पंडितों को निकाला गया बंदू की नोक पर क्या नाले लगाए गये थे कश्मीर के अंदर और कल एक बार फिर पाकिस्तानियों का काला चेहरा युनाइटे नेशन के अंदर बे नगाब हुआ है सारी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान आतंकवादियों का अलगवादियों का देश है जमू कश्मीर के लोगों का अगर कोई कातल है तो पाकिस्तान है और जम्हु कश्मीर के अंदर जीनो साइड नर संगार, अगर किसी ने किये हैं, वो पाकिस्तान ने किये हैं भारत देश, हमारी सेना, इंडियन एर फोर्स, इंडियन आर्मी, हमारी पैरा अमिलिटरी फोर्स, जम्हु कश्मीर, पुलिस के जवानों ने सीने पर गोलियां खाकर पाकिस्तानियों की काली साजिशों से जम्हु कश्मीर की जनता को बचाया है हमारी सेना, हमारी एर फोर्स, हमारी पुलिस, हमारी पेरामिलिटरी फोर्सिस जम्हु कश्मीर की जनता की रख्षक है रखशक बन के काम किया है हमारे जामबाज रणवांकरों ने जम्हू कश्मीर में और पाकिस्तान भखशक है पाकिस्तान ने बार बार कोशिशे की कि जम्हू कश्मीर को कबरिस्तान बनाया जाए लेकिन पाकिस्तान की किसी भी साज़िश को हमकामयाब नहीं होने देंगे पाकिस्तान जब कोई साज़िश करेगा पाकिस्तान को मूँ तोड़ जवा मिलेगा